Welcome to zero Se Genius Tak. इस वीडियो quiz test में हम आपसे पूछेंगे सामान्य ज्ञान विज्ञान के 25 इंपॉर्टेंट सवालों को जो आपके प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, राजगुरु भगत सिंह और शहीद सुखदेव को याद करते हुए शहीद दिवस कब मनाया जाता है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय। ज्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 23 मार्च को। क्वेश्चन नंबर टू, बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1905 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तीन, नेपानगर अखबारी कागज मिल कहां पर स्थित है? राइट आंसर है option number A Madhya Pradesh. Question number four, बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी कृषि विज्ञान। क्वेश्चन नंबर फाइव, अबिंदुकता मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी आंख को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1956 ईस्वी में और कर्नल नासिर ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर सेवन, छिपकली एक जानवर है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी शीत रक्त वाला। क्वेश्चन नंबर एट, भारत की दोहरा शतक लगाने वाली प्रथम महिला प्लेयर कौन है? फिर से सवाल को सुन लीजिए। भारत की दोहरा शतक लगाने वाली प्रथम महिला क्रिकेट प्लेयर कौन है?
राइट आंसर है option number A Mithali Raj. Question number nine, उज्जैन शहर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सिप्रा नदी। क्वेश्चन नंबर टेन, गरीबी हटाओ किस पंचवर्षीय योजना का नारा था? गरीबी हटाओ किस पंचवर्षीय योजना का नारा था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पांचवी योजना। पांचवी पंचवर्षीय योजना का नारा था और ये योजना 1974 से 1978 तक चला था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पर वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, बाजार नियंत्रण का संबंध किस सुल्तान के साथ था? बाजार नियंत्रण का संबंध किस सुल्तान के साथ था? राइट आंसर है option number D Alauddin Khilji. Question number next, यहूदियों के धार्मिक पुस्तक को किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तौरेत के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, ईरान की मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? ईरान की मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए रियाल के नाम से जाना जाता है। आगे सवाल है, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? राइट आंसर है option number B dioptre. Question number next, Iltutmish किस वंश से संबंधित है? इल्तुतमिश किस वंश से संबंधित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गुलाम वंश। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, लोकसभा में राष्ट्रपति के द्वारा कितने आंग्ल भारतीयों को मनोनीत किया जाता है? लोकसभा में राष्ट्रपति के द्वारा कितने आंग्ल भारतीय को मनोनीत किया जाता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दो। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, जेंद अवस्था किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? जैन अवस्था किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पारसी धर्म। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? राइट आंसर है option number A ohm. Question number next, Ramon Magsaysay पुरस्कार किस देश के द्वारा प्रदान किया जाता है, जिसकी शुरुआत अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था? सवाल क्या है? रमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश के द्वारा प्रदान किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी फिलीपींस। इसे एशियाई नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस, सात पर्वतों का नगर किसे कहा जाता है? सात पर्वतों का नगर किसे कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए रोम को। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दूध से मक्खन निकालने का, दूध से मक्खन निकालने पर उसका घनत्व यानी कि डेंसिटी पर क्या प्रभाव पड़ता है? दूध से मक्खन निकालने पर उसका घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी घनत्व बढ़ता है। Question number next, India wins freedom के लेखक कौन हैं? इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन हैं? राइट आंसर है option number C Abul Kalam Azad. Question number next, candela किस भौतिक राशि का एसआई मात्रक है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी ज्योति तीव्रता का। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, खजुराहो का मंदिर किस राज्य में स्थित है?
राइट आंसर है option number C Madhya Pradesh. Question number 25, Bharat का राष्ट्रीय गीत क्या है? भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? ये सवाल पिछले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। राइट आंसर होगा option number D Vande Mataram. Bharat का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। आगे सवाल आपके लिए है, यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। अमरनाथ गुफा भारत के किस राज्य में स्थित है? कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पे लिखिए क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो यहाँ स्क्रीन पे क्लिक करके देख सकते हैं। और आप छुट्टी के तो टाइम है, आपका क्लास ये सब तो बंद है, आप चाहे तो आई बटन पे क्लिक करके इसके सभी पार्ट को देख सकते हैं, जिससे आपका स्टडी भी हो जाएगा। तो टारगेट बना लीजिए कि इस सभी वीडियो को देखना है, आई बटन पे क्लिक करिए और देख लीजिए, आपको बहुत फायदा होगा। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।